उत्राखंड को यूही देभूमी नहीं कहा जाता, ये कितना बड़ा पत्थर आपको नजर आ रहा होगा, और मान्यता इसकी ये है कि एक इस उंगली लगाने से ये पत्थर पुरा हिल जाता है, यही चेक करने हम आये थे, यूही इस जगे को नहीं कहा जाता है कि नास्तिक भ दूर आपको ये पत्थर नजर आएगा, से मुखेम में ये है, अब ये देखेगा, इस चमतकार को आप खुद देखेगा, कि कैसे ये पत्थर हिलता है कि नहीं हिलता है, ये देखेगा, मैं एक उंगली है, और उंगली मैं जैसे इसमें टच करूँगा, ये देखेगा, अ आगे आजाएं अगर आपको नजर नहीं आ रहा होगा हिलते भी तो वास्ताव में यह देखेगा ना एक मात्र एक उंगली से यह कई टन बड़ा पत्थर हिल जाता है यह देखेगा और यहाँ पर कई लोग आते हैं अपनी मननते मांगते हैं यह देखेगा और अगर मैं इसक यह देखेगा यह हिल रहा है यह देखेगा पत्थर फूरा तो यूहीं उत्राखंड को दे भूमी नहीं कहा जाता यूहीं नहीं कहा जाता कि उत्राखंड में देवताओं का वास है यहाँ पर जगे जगे पर देवताओं का वास है और यह चमतकार आपको देखने को मिलें तो अगर आपको इसके दर्सन करने है, तो आप परताप नगर में जो सेम मुखेम जगे है, वहां पर नागराजा का मंदिर है, और नागराजा का मंदिर से उपर ये जगे है, जरूर आएगा, घूमेगा जरूर, और देव्य चमतकार को खुद अपनी आखों से देखेगा, जो कहते हैं कि हम लोग नास्तिक हैं वो भी यहाँ पर आईएगा और देखेगा आखिर इतना बड़ा ये पत्थर है कि वहल एक उंगली से हिल जाता है और इसको अगर पुस करो दोनों हतों से तो नहीं हिलता है तो सायद वो नास्तिक भी यहाँ आकर आस्तिक हो जाए तो ज